सुक्देव सिंगोगामेडी की बेटी और आज यहाँ सब एकटे हुए हैं क्योंकि मेरे जो पापा है सुक्देव सिंगोगामेडी उनकी गोली मार कर हत्या कर दी गई है गदारो दुआरा और मेरे पापा ने पहले भी प्रशासन को बहुत बार कहा था कि मुझे सुरक्षा दी जाए क्योंकि मुझे बहुत धमकिया आ रही है पाकिस्तान से और भी कई देशों से और जैसे पंजाब पुलिस है उन्होंने भी बहुत बार कहा था राजस्तान की प् मेरे पापा के बहुत सारे जैसे सपने है जो कि मैं पूरे प्रयास करूंगी पूरे करने के लिए और उन्होंने हमेशा मुझे एक बेटे की तरह ही समझा है मतलब बेटा ही बोलते थे और ऐसे बोलते थे तुम मेरी बेटी नहीं हो मैं बेटा ही मानता हूँ और हमेशा तुम्हें अगर मैं नहीं रहूं तो मेरी जगा हमेशा काम करना है और जैसे वो दिन राथ हमेशा सर्व समाज के लिए खड़े रहते थे अब उनकी जगा मेरी मम्मा वैसे तो बहुत खड़ी ही रहती है और वैसे भी वो बहुत से अंश साथ दादी साओं को अगर कोई को में जरूरत पड़े तो मैं रात को भी वहाँ खड़ी मिलूंगी और परिवार जैसे सुरक्षित रहे अब इन्होंने जैसे पुलिस इदर चारों तरफ देख सकते हैं पुलिस ही पुलिस है लेकिन तब इन्होंने कोई भी सुरक्षा नहीं दी गई हमें लाइक मेरे पापा को भी कोई कोई भी सुरक्षा नहीं प्रदान की गई और इसी का फलाज ही यह सब है अच्छा उर्वशी आपकी कब लास्ट आपके पापा से बात हुई थी लास्ट फॉर्थ को ही थी फॉर्थ ओफ दिसंबर को परसो मालो पकड़ताम करा अच्छा नहीं तब तो मैं शायद तक स्कूल में थी और जब मैं आई तब तक तो मेरे कोई ने बताया भी नहीं और जो मेरी मम्मा थी वो भी जैपूर चली गई थी और मुझे कल पता चला था आपने बताया कि आपके जो पापा हैं आपको बेटा मानते हैं क्या कुछ सपने उनके थे और आप पूरा करना चाहेंगी वो बस हमेशा यही कहते थी कि राजनीती में हमेशा तुम्हें आगी रहना है और मैं ये सपना पूरी तरह से पूरा करूँगी और मेरा एक ही गोल है जो कि है पॉल्टिक्स अब मैं भी उन्हीं की जगा राजनीती में आऊंगी करणी सेना कि तुरू आगे बनाएंगी उनका हाँ जरूर जैसे मेरा पापा करणी सेना हो या सर्व समाज हो या फिर भादरा की राजनीती हो विधान सबाचेत्र की राजनीती हो मैं हर एक चीज में अब आगे ही रहूंगी जैसे कि जो काम मेरा पापा ने किया था अब जैसे हम हर एक गरीब जो भी है दलित समाज के लोग है इनके साथ भी बहुत अत्याचार होता है उनके साथ भी हमेशा मेरे पापा खड़े रहे हैं तो मैं भी हमेशा खड़ी रहूँगी चाहिए वो कोई भी समाज हो मैं अभी एट में हूँ और गोल मेरा यह कि अब वह है पॉल्टिक्स आपकी सिस्टर आपसे चोटी है बड़ी है नहीं वह अभी चोटी है वह फिस्ट क्लास में अभी ममा से बात तो हुई थी अब उन्होंने तो यहीं बोला है कि ठीक है अब रोने से तो कुछ नहीं होगा अब राजनीती में यह बस आ गया आना है और जो पापा ने नाम बनाया है वो हमें बना नहीं है और जैसे कि श्री राष्टी राजपुद करनी से नहीं इसको आगे बढ़ाएंगे हम जैसे कि हमेशा से चलती आ रही है और जितने भी मेरे पापा के सपने थे उन्हें मैं पूरा करना चाहूंगी और जो भी और जो भी जैसे गरीब लोग हैं उनकी साहता करने में तो हमेशा ही हम आगे रहे हैं और आगे भी हम करते ही रहेंगे चाहे वो कोई भी समाज के लोग हो झाल झाल